हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। मेरा नाम है रचना और आज हम लोग जो है बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, वो है Capitalism. Capitalism को जो है हिन्दी में पूंजीवाद बोलते हैं। तो Capitalism होता क्या है देख लेते हैं। द इकोनॉमिक सिस्टम, ये ऐसा इकोनॉमिक सिस्टम होता है जिसमें जो है uh, कोई भी व्यक्ति जो है business कर सकता है, रन कर सकता है, ओन कर सकता है, ठीक है, अपने प्रॉफिट के लिए, इंडिविजुअली प्रॉफिट के लिए, ठीक है, नॉट बाय द स्टेट। और इसमें जो है सिर्फ इंडिविजुअली लोग जो है business कर सकते हैं, प्रॉफिट कमा सकते हैं, जितने मर्जी चाहे उतने अमीर बन सकते हैं और स्टेट उसको जो है रोक नहीं सकती। मतलब जो सरकार है, जो गवर्नमेंट है या फिर जो जो भी हेड है स्टेट का, स्टेट एक स्टेट जो है कंट्री को बोलते हैं, ठीक है, तो वो उसको रोक नहीं सकती है, ठीक है। ऐसी व्यवर्थ अर्थव्यवस्था जिसमें व्यक्तिगत व्यक्तिगत लाभ के लिए व्यवसाय चलाए जाते हैं, मतलब अपने लाभ के लिए आप व्यवसाय कर सकते हैं और उन पर आप ही का नियंत्रण होगा, ना कि राज्य का, सरकार का नहीं होगा, ठीक है। जो आप कमाएंगे उस पर आपका बेनिफिट होगा। और जो Capitalism है उसमें जो है जो कंट्री के रिसोर्सेज हैं, ठीक है, वो प्राइवेट कंपनी और इंडिविजुअल ओन कर सकते हैं। जो मतलब नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं, जैसे वाटर हो गया, बिजली हो गया, लैंड हो गई, ये सारी चीज़ें हो गई, नेचुरल रिसोर्सेज ही तो हैं। तो आपको जो है सरकार इन रिसोर्सेज को यूज़ करने से आपको आपको बैन नहीं कर सकती है, ठीक है, आपको इजाज़त देगी इन सारी चीज़ों को यूज़ करने के लिए। तो इसके बाद आप क्या है, उसके बाद आप जो है मतलब प्राइवेट, क्योंकि ये प्राइवेट हाथों में होता है सब कुछ, ठीक है, व्यक्ति और ग्रुप के हाथों में होता है, वो लोग मालिक होते हैं, तो उनके पास पूरी छूट होती है, वो कैसे भी चाहे व्यापार कर सकते हैं, जितना मर्जी चाहे व्यापार कर सकते हैं, जिसके साथ चाहे वो व्यापार कर सकते हैं, ठीक है, कंट्री में, तो उनको पूरी पूरी छूट होती है Capitalism में। जबकि communism और socialism में ऐसा नहीं होता है। उनके ऊपर मैं वीडियोस बनाऊंगी तब आपको पता लग जाएगा। वहाँ पर जो है सरकार के द्वारा हर चीज़ कंट्रोल की जाती है, लेकिन Capitalism economy में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर जो है फ्री मार्केट सिस्टम होता है, ठीक है। Number one free market system होगा और number two means of production. जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन लाइन है आपको बहुत जगह सुनने में मिलेगी। मीन्स ऑफ प्रोडक्शन का मतलब होता है जो रॉ मटेरियल है जो आप यूज़ कर रहे हो, जैसे आप कोई मैगी बना रहे हो, ठीक है, मैगी की फैक्ट्री है, तो आपको पहले लैंड चाहिए एक जगह पे फैक्ट्री लगाने के लिए, ठीक है। अब आपको वहाँ पर उस फैक्ट्री में जो है बिजली, पानी, हर चीज़ चाहिए ना, तो मतलब आप जो है प्राइवेट लोग उसकी जो है ओनरशिप कर सकते हैं, ना कि वो स्टेट उस वहाँ पर जो है अपना अधिकार जमा सकता है। मतलब आप जो है अपनी ज़मीन के ऊपर फैक्ट्री लगा सकते हैं, प्रॉफिट कमा सकते हैं, स्टेट आपको ऐसा करने से नहीं रोक सकती है। तो ये होता है mean of means of production. जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है मतलब आप जो है रॉ मटेरियल यूज़ कर रहे हो, ठीक है।
अब इसके करेक्टरिस्टिक्स और क्वालिटीज़ क्या क्या है वो देख लेते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है प्राइवेट ओनरशिप होती है, ठीक है। प्राइवेट लोग जो है ओन कर सकते हैं, तो आपने देख ही लिया, मतलब प्राइवेट लोग जो है, मतलब सिंगल लोग जो है जितना मर्जी चाहे उतना पैसा कमा सकते हैं। जैसे बड़े बड़े अमीर लोग होते हैं, ठीक है, जैसे हमारे इंडिया में अंबानी है, मतलब उनके पास इतनी ज़्यादा वेल्थ होगी जितने हमारे पूरे इंडिया के पुअर लोगों के पास मिला करके भी नहीं होगी, ठीक है, उनके पास उससे ज़्यादा होगी। तो कंपटीशन बढ़ता है जब आप जो है मतलब दो कंपनियाँ हैं वो एक ही जैसी चीज़ बना रही है, तो उन लोगों में कंपटीशन होगा ना कि कौन ज़्यादा अच्छी बनाएगा और कौन ज़्यादा सस्ते दामों पे देगा। तो कंपटीशन बढ़ता है तो हमें अच्छी क्वालिटी मिलती है और चीपर मतलब लोअर दाम पे मिलती है चीज़ें, ठीक है। वेज लेबर, जो लेबर है और जो वर्कर है उनको जो है पैसे मिलते हैं उनके काम के लिए। इससे पहले जो था फ्यूडल सिस्टम था उसमें ऐसा नहीं होता था, वो मैं आपको आगे बताती हूँ उसमें क्या होता था, ठीक है। तो उनको लेबर और वर्कर को पैसा मिलना स्टार्ट हो गया, ठीक है, थोड़ा बहुत, और कैपिटल जनरेशन होना स्टार्ट हो गया, मतलब लोगों के हाथ में पैसा आना स्टार्ट हो गया, नेशन नेशन जो है मतलब जो कंट्री है उसकी ग्रोथ होना स्टार्ट हो गई, वो जो है इकोनॉमिकली स्ट्रांग बनने स्टार्ट हो गए, ठीक है। लेकिन Capitalism का जो है एक ड्रॉबैक ये होता है कि इसमें क्या है कि अगर एक खेत है वहाँ पर जो है पचास किलो अनाज आपको हर साल पैदा होता है, ठीक है, लेकिन एक साल बहुत अच्छी बारिश हुई, ठीक है, और आपको जो है हंड्रेड के जी अनाज जो है वहाँ पर पैदा हो जाता है एक साल में, ठीक है। तो आप जो वर्कर है उनको जो है उसी पचास किलो के हिसाब से ही आप पैसे दोगे, क्योंकि वर्कर को तो आप जो है फिक्स्ड अमाउंट का पैसा दोगे जितना आप देते हो, ठीक है। लेकिन जितना आपको मुनाफा हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, वो जो मालिक है, इंडिविजुअल है, जो पचास के जी है, वो पूरा का पूरा वो एक अकेला इंसान रख सकता है, ठीक है। इससे क्या होता है कि जो अमीर है वो बहुत ज़्यादा अमीर होते जाते हैं और जो गरीब है वो बहुत ज़्यादा गरीब होते जाते हैं। इसमें जो है खाई, जो अमीर और गरीब के बीच में खाई है वो दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जाती है Capitalism economy में, ऐसा माना जाता है, ये इसका ड्रॉबैक माना जाता है, ठीक है। तो इसमें जो वर्कर है उनको जो है मतलब उनको फिक्स्ड अमाउंट मिलेगा, ठीक है, लेकिन एक व्यक्ति को जो है बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाता है यहाँ पर। अब वो जो प्रॉफिट है वो मालिक का हो गया, इसको जो है ना इस ना इस व्यक्ति से सरकार छीन सकती है, ना ये जो गरीब मजदूर है ये ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कोई इससे ये प्रॉफिट और ये जो वेल्थ है ये छीन नहीं सकता है। तो ऐसा होता है Capitalism economy में। अब हम देख लेते हैं कि the origins of capitalism, capitalism economy का जो है ओरिजिन कैसे हुआ। तो ये जो है स्टार्ट हुई एमर्ज होना सेवनटीन्थ सेंचुरी में इंग्लैंड से, ठीक है। तो इंग्लैंड से स्टार्ट हुआ है Capitalism, ठीक है, पूंजीवाद का जो शुरुआत है वो इंग्लैंड से हुई है, जबकि इसको जो है प्रमोट जो है बहुत ज़्यादा अमेरिका करता है। अमेरिका जो है पूरी तरह से capitalist इकोनॉमी है, ठीक है, लेकिन ये स्टार्ट जो है इंग्लैंड से हुई थी।
तो इंग्लैंड से कब स्टार्ट हुई थी? After breakdown of feudalism. Feudal system जब जो है ख़त्म होने हो गया था उसके बाद ये स्टार्ट हुई थी। अब फ्यूडल सिस्टम देख लेते हैं क्या होता है। फ्यूडल सिस्टम में क्या होता था कि वहाँ पर उस टाइम पे जो है बहुत बड़े बड़े ज़मींदार होते थे, मतलब एक ज़मींदार के पास जो है बहुत ज़्यादा अमी ज़मीन होगी, ठीक है। तो वो अपनी ज़मीन जो है, जो अपनी ज़मीन जो है कुछ वर्कर और लेबर को दे देता था, लेबरर को दे देता था। वो लोग वहाँ उस ज़मीन पे कमाते थे, उस ज़मीन में जो है अनाज पैदा करते थे, ठीक है। जो बहुत बड़ी ज़मीन होगी उसके ऊपर अनाज पैदा करेंगे। लेकिन ये ये जो ज़मींदार होते थे ये उन वर्कर को जो है पैसे या फिर ऐसा कुछ भी नहीं देते थे। ये लोग उनको जो है सिर्फ और सिर्फ रहने के लिए जगह देते थे वहाँ पर, और उनको जो है खाने के लिए जितना उनको खाने के लिए ज़रूरत होती थी अनाज, उतना अनाज दे देते थे बस, इससे ज़्यादा वो कुछ नहीं देते थे। तो इसमें इस सिस्टम में क्या होता था, वर्कर का जो है बहुत ज़्यादा शोषण होता था, ठीक है। वो सिर्फ और सिर्फ बस अपना जीवन यापन कर सकते थे उस खाने से जो उनको दिया जाता था, जो अनाज उनको दिया जाता था। तो इसमें क्या था कि जो गरीब है, जो वर्कर है, वो कभी भी अमीर नहीं बन सकते थे इस सिस्टम में, जो फ्यूडल सिस्टम था, ठीक है। तो ये जो था उसके बाद जो था किसानों को बहुत क्रोध आया, मतलब किसानों ने जब किसानों का इतना ज़्यादा शोषण हो रहा था उस टाइम, ठीक है, आप आपको जो है बहुत ज़्यादा काम करवाया जा रहा है, सारा का सारा मेहनत आपकी है, ठीक है, पैसा आप कमा करके दे रहे हैं बड़े लोगों को, ठीक है, किसी एक व्यक्ति को, और वो आपको जो है प्रॉपरली पैसा भी नहीं दे रहा है, ठीक है, खाने के लिए भी प्रॉपरली नहीं दे रहा है। तो किसानों में बहुत ज़्यादा रोष पैदा हो गया, किसान बहुत गुस्सा हो गए इस बात से। तो किसानों ने जो है रिवॉल्ट कर दिया इंग्लैंड में, ठीक है, क्रांति आ गई इंग्लैंड में एक तरह से। तो ये जो रिवॉल्ट है ये बहुत सालों तक चला, सिविल वॉर बहुत सालों तक चली। उसके बाद जो है फ्यूडल सिस्टम जो है आखिरकार ख़त्म हो ही गया। तो जो सेवनटीन्थ सेंचुरी थी उस टाइम पे ये जो फ्यूडल सिस्टम था ये ख़त्म हो गया था। और इसके बाद जो है इंग्लैंड में फ्री मार्केट का आना स्टार्ट हो गया और capitalism का आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। लेकिन सबसे पहले वहाँ पर जो है एग्रीकल्चर capitalism ही आया, जो एग्रीकल्चर के डिपार्टमेंट में ही रेवोल्यूशन आया। तो उसके बाद क्या था कि जब ये वर्कर जो है उनके खेतों में काम करते थे, जो बड़े बड़े ज़मींदार होते थे, अब ये लोग उनको जो है पैसा देने लगे या तो प्रॉफिट देने लगे, जो वो अनाज होता था उसमें से प्रॉफिट देने लगे, ज़्यादा मतलब हिस्सा देने लगे, ठीक है। तो इसके बाद क्या हुआ, जब ये फ्यूडल सिस्टम ख़त्म हो गया तो इसके बाद जो है बहुत इम्पोर्टेंट इवेंट हुआ एटीन्थ सेंचुरी में, जो कि है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। आई होप आप सबने इसके बारे में सुना होगा, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में जो है इंग्लैंड में जो है बहुत ज़्यादा फैक्ट्रियाँ आने लग गई, मशीनें आने लग गई, ठीक है। तो मतलब बहुत ज़्यादा औद्योगिकरण आने लग गया। तो इसमें क्या था, जो ये जो सौ लोग थे, ठीक है, अगर सौ लोग जो है एक बहुत बड़ी ज़मीन के हिस्से में जो है काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन इस ज़मीन के हिस्से में जो है सिर्फ और सिर्फ जो है तीस लोगों की ही ज़रूरत है, ठीक है, थर्टी लोगों की ही ज़रूरत है, वो भी इतना काम कर सकते हैं क्योंकि खेतों में जो है हर सीज़न में काम नहीं होता है, दो ही सीज़न में होता है, बाकी लोग जो है वेले होते हैं। तो ये जो अस्सी लोग हैं ये तो बेले पड़े हुए हैं ना, तो ये लोग जो है ये लोग क्या करने लगे, शहरों की तरफ पलायन करने लगे क्योंकि शहरों में जो है फैक्ट्रियाँ खुलने लगी, वो चाहे कपड़ों की फैक्ट्रियाँ हों, चाहे वो बिस्किट हो गए, चाहे वो खाने के सामान हो गए, मतलब जैसे मर्जी हो गए, ठीक है। इससे पहले जो था थोड़ा बहुत सामान जो था घरों में ही बनाते थे लोग, फैक्ट्रियों में नहीं बनता था। तो शहरों में क्या हो गया, जब फैक्ट्रियाँ खुल गई तो ये लोग भी चले गए शहरों में, तो यहाँ पर जो है दो क्लासेस बन गई, ठीक है। दो क्लासेस कौन सी बन गई, एक तो capitalist वालों की, एक जो है वर्कर की और लेबरर की। सॉरी मैं यहाँ पर आर लिखना भूल गई हूँ, वर्कर मैंने <laughs> तो यहाँ पर जो है वर्कर और लेबरर मतलब capitalist जो कि ओनर होते थे, ठीक है, मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के, मतलब जो जो फैक्ट्रियाँ होती थी उनके ओनर होते थे capitalist और वर्कर। तो ये दो क्लासें बहुत ज़्यादा उभर के आई और इनमें बहुत ज़्यादा गैप था, ठीक है, वेल्थ का गैप था। एक और क्लास उस टाइम उभर के आई जो थी स्मॉल मिडिल क्लास क्लास, जो कि क्लर्क और इंजीनियर वगैरह हो गए, लेकिन ये जो थी बहुत छोटी क्लास थी उस टाइम। तो सबसे बड़ी क्लास जो थी उस टाइम वो थी वर्कर और लेबरर की क्लास, ठीक है। तो लोगों ने जैसे ही पलायन करना स्टार्ट कर दिया, लोगों ने वहाँ जाना स्टार्ट कर दिया, तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से जो है अब लोगों की हालत जो है वहाँ, वो जो लोग वहाँ पर जा कर के रहने लगे उनकी हालत बहुत ज़्यादा बदतर हो गई। तो हम देखते हैं कि इस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की वजह से लोगों को क्या-क्या झेलना पड़ा उस टाइम। तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जैसे ही आया, लोग जो है पलायन करके जो है शहरों की तरफ जाने लगे, ठीक है। तो वहाँ पर क्या था, उनकी जो poor working condition, working condition बहुत ज़्यादा पुअर थी, ठीक है। वो एक ही फैक्ट्रियों में इतने सारे लोग काम करते थे, ठीक है। तो उनकी जो लिविंग कंडीशन थी वो भी बहुत ज़्यादा पुअर थी, हेल्थ बहुत ज़्यादा पुअर थी, क्योंकि वो लोग जो थे मतलब उस टाइम जो है गाड़ियाँ और व्हीकल होते नहीं थे, ठीक है। तो उस उन लोगों को जो है वहीं जो फैक्ट्रियाँ होती थी उनके आसपास ही रहना पड़ता था, एक छोटे-छोटे कमरों में रहना पड़ता था और पूरे छोटे-छोटे कमरों में जो है दस-दस, बारह-बारह लोग रहते थे, पूरा पूरी फैमिली रहती थी। तो उनकी जो लिविंग कंडीशन थी वो बहुत ज़्यादा पुअर थी, ठीक है। लो वेजेस और इनकम इनइक्वालिटी हो गई, ठीक है। उनको वेजेस कम मिलने लगा, इनकम इनइक्वालिटी होने लगी, महिलाओं को जो है बहुत कम वेज दिया जाता था, बहुत कम पैसा दिया जाता था एज़ कंपेयर टू मैन। तो चाइल्ड लेबर हो गया, बहुत ज़्यादा बच्चों से काम करवाया जाता था, ठीक है। और पॉल्यूशन हो गया, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन फैलने लगा जैसे जैसे इंडस्ट्रियाँ आने लगी, इंडस्ट्रियाँ बढ़ने लगी, ठीक है। रैपिड अर्बनाइजेशन हो गया, तो जो लोग जो थे गांव से शहरों की तरफ जाने लगे, तो शहरों की आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई, उसमें बहुत जल्दी जो है नंबर में जो है इंक्रीज़ हो गया उनका। तो इन सारी कंडीशनों की वजह से इंडस इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के टाइम पे जो एटीन्थ सेंचुरी थी, ठीक है, तब लोगों को जो है इन सारी प्रॉब्लमों का सामना करना पड़ा और इसकी वजह से मतलब बहुत ज़्यादा बीमारियाँ फैलने लगी, लोगों को टीबी होने लगा, ट्यूबरक्लोसिस और प्लेग भी फैला था अगर आपको याद होगा, तो बहुत ही ज़्यादा पुअर कंडीशन की वजह से ये सारी चीज़ें हुई थी, ठीक है। तो ये थे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के जो उस टाइम लोगों को जो है उसकी वजह से इतना ज़्यादा अफेक्ट होने लगा। तो जब लोगों ने इतनी सारी प्रॉब्लमें झेली उस टाइम, लेकिन आज हम जो देखते हैं, जो मॉल देखते हैं, गाड़ियों के शोरूम देखते हैं, गाड़ियाँ मतलब सड़कों पे दौड़ती हुई देखते हैं, ये सब के सब जो है capitalist economy की ही देन है, ठीक है। तो देख लेते हैं कि आज हम लोग जो है capitalist economy के बेनिफिट देख लेते हैं। अब ये तो था उस टाइम जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था उसकी वजह से लोगों को क्या-क्या प्रॉब्लमें झेलने पड़ी। तो उस उसके बाद जो है आज जो है, ठीक है, इंक्रीज ऑफ वेल्थ, जो देशों की वेल्थ है वो इंक्रीज होती है, ठीक है, द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स होता है and the standard of livings, जो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है वो बढ़ रहा है लोगों का। People had access to healthier diet, लोगों के पास जो थी उसके बाद जो थी मतलब बहुत ज़्यादा हेल्दियर डाइट खाने लगे लोग, मतलब अच्छा अच्छा खाने लगे, बेटर हाउस होने लगे, चीपर गुड मिलने लगा क्योंकि कंपटीशन बढ़ा ना। तो और जो है एजुकेशन इंक्रीज्ड होने लगी धीरे धीरे और एजुकेशन में बहुत ज़्यादा रिफॉर्म आए, ठीक है। तो ये सब कुछ जो है capitalist economy के बेनिफिट्स हैं, ठीक है। तो आई होप आपको जो है capitalism जो है बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मैंने बहुत कोशिश की आपको बहुत अच्छे से समझाने की। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.